अगर आपको बॉल्यूड की अंदादुन टाइप की मुविस पसन है तो ये मुवि भी आपको पसन आएगी अंदादुन एक नए से कैटिगरी में थी जो थी डार्क क्राइम थ्रिलर इस टाइप की मुविस में क्यारेक्टर्स बहुत ही डार्क होते हैं जब इनके साथ कुछ गलत होता है तो आप जैस्टिफाइ कर ले दे कि ऐसा होना ही चाहिए था आज के हमारी कोरियन मुवी बीस्ट दैट लिंग टू दे स्ट्रॉउज और इसका और एक नाम है जो है बीस्ट क्लॉइंग अट दे स्ट्रॉज ये 2020 की क्राइम थ्रिलर मिस्ट्री मुवी है डारिक्शन और राइटिंग अंदादून की तरह ही लगती है और अगर आपको पसन आए होगी तो ये भी ज़रूर पसन आएगी मुवी के लास में एक अच्छा सा मैसेज भी है तो वो भी हम देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा एक कैरेक्टर जिसका नाम होता है जंग ये हमें दिखता है ये एक लॉककर के शॉप में काम करता है अब देर हो चुके है और ये शॉप अब बन करने वाला है तब उससे दिखता है कि एक आदमी उसका बैग लेने के लिए आया ही नहीं यह जब इस बैक को उपन करता है तो यहाँ बहुत सारे पैसे होते है यहाँ काम करने वाला और एक लड़का होता है जिससे वो बहाना कहे कर यह बैक स्टोरेज में रखतेता है सही से चुपा कर अपने घर आ जाता है इसके घर पर इसकी मदर और वाइफ होती है इसके बैटी हायर एजूकेशन के लिए एक अच्छे सी उनिवसिटी में चली गई होती है जब एक घर आता है तो देखता है कि वाइफ इसके मदर की टॉयलेट साफ कर रही होती है इसके मदर बहुत ही स्टिक टाइप का कैक्टर है यह बहुत ही बुड़ी है पर अभी भी इससे सब को समझ में आता है जब जंग घर पर आता है तो जंग को कहती है तुम्हें वो जौब छोड़ देना चाहिए इनके पहले दुकान होगा करती थी पर दुकान पर अब कोई भी नजर नहीं रखता मदर कहती है कि फादर ने कितने एफर्स लिये थे सब कस्टमर्स पाने के लिए अब तुम्हें दुकान चलानी चाहिए जब यंग वाइफ के पास आता है तो वाइफ कहती है कि हमारी बेटी अब एक साला का ग्याप लेने वाली है उसके एजुकेशन की फीच उसके पास नहीं है और ये भी इसे प्रोवाइट नहीं कर सकते है इसलिए एक साला वो काम करेगी और इसके बाद फिर से एजुकेशन करेगी यंग की वाइफ भी महनती हुती है ये भी एरबोर्ट पर साफ सपाई का का काम करती है इसके बाद हमारा और एक मेन क्यारेक्टर इंट्रोड्यूस होता है जिसका नाम होता है तेयंग तेयंग एरपोर्ट पर काम करता है वहाँ पर उसका काम लोगों के पासपोर्ट अप्रूव करना होता है रात में एक ग्याइंग के पास तेयंग आता है इससे बहुत सारे पैसे लिये थे और वो पे नहीं कर पा रहा जो सब पैसे इसने लिये थे तो उसकी गल्फेंड इसे चुरा कर ले गई है इसके गल्फेंड का नाम यूनी होता है यहाँ एक बड़ा खतरना गुंडा होता है और उसका राइट हैंड भी उसके साथ बेठा हुआ होता है यह गुंडा तेयंग को कहता है कि तुम्हें जल से जल मुझे पे करना है अगर तुम पे नहीं करोगे तो मेरे आदमी को human intestine खाना बहुत पसंद है अपने बॉस को समझाने की कोशिश करता है कि योनी उसे भी दगा देकर भाग गई है पर उसका बॉस समझने वाला नहीं उसे जल से जल उसके पैसे चाहिए मुवी में बहुत सारे कैरेक्टर है पर आप ज़रा confused मत हुए है इनकी जो stories है यह perfect sense करती है और आपको सब समझ में आ जाएगा इसके बाद हमारा और एक कैरेक्टर जिसका नाम अता है मीरान यह introduce होता है यह एक बार में prostitution का काम करती है इस बार में एक दिन जीनते आता है इसे कोई भी लड़की पसंद नहीं आ रही होती मीरान जब इसके पास जाती है तो इसे वो पसंद कर लेता है जीनते एक्चुल में चायना से आयो होता है मीरान फिर काम करकर घर आती है थोड़ी दिर में उसका हस्बन आता है उसके पास जब आता है तो इसे वो डर जाती है क्योंकि हर रात ये इसे बहुत मारता है एक्चुल में मीरान और उसके हस्बन ने एक लोन लिया था परजी स्कीम्स के चक्कर में आकर ये सब पैसे उन्होंने इन स्कीम्स पर लगा दिये इसके बाद इसका पती मीरान को ही ब्लेम करता है इसके बाद हमें फिर से तेयंग दिखता है तेयंग वही है जो एरपोर्ट पर काम करता है तेयंग को उसके एक फ्रेंड का कॉल आया हुआ होता है और वो इस कंट्री में आने वाला है तेयंग अपने कजन से मिलने के लिए आया हुआ होता है इसका कजन भी एक बार में काम करता है इसके कजन को पता चल जाता है कि तेयंग को अब कुछ काम होगा इसी वज़े से ये आया हुआ है एक खाना में गराखाते इधर उदर की बाते करते है फिर तेयंग असली बात करने के लिए स्टार्ट कर देता है यह कहता है कि मैंना एक फ्रेंड आने वाला है जिसने बड़ा सा स्कैम किया था वो अपने साथ सब पैसे ला रहा है तो मुझवर बहुत ट्रस्ट करता है इसे वज़े से उसको शक भी ने आएगा तेयंग को यह सब पैसे उसके फ्रेंड से एटने होते है अपने कजन को सब प्लैन वो बताता है कजन कहता है कि प्लीज मुझे इसमें मत गसीटो वो कोई भी इलिगल चीज नहीं करना चाता पर बहले इनने बहुत सारी चीज़े की है तो इस बार भी तेयंग इसे मना ही लेता है नेकसिन में जंग अपने जॉब पर तीन मिनिट के लिए लेट हो जाता है इसका बोस बहुत इखटिया है और इसे बहुत डाटता है जंग अपने साथ काम करने वाले एक आदमी को कहता है कि क्या कोई आया था बैक को लेने के लिए यह कहता है कि कोई भी नहीं आया अब जंग को जड़ा अच्छा लगने लग जाता है नेक सिन्वे हम देखते है कि मिरान और जीन्दे दोना इक दुसरे के साथ इंटिमेट हो चुके है जीन्दे को मिरान पसंद आने लग गई है उसे कहता है क्या तुम्हें वो जॉब करने कोई ज़रूरत है मिरान जब उठती है तब उसके पीट पर बहुत सारे मार खाने के मांक्स होते है जीन्दे उसे पूछता है क्या तुम्हेरे हस्बन नहीं ये किया है तुम्हें उसे छोड़ देना चाहिए मेरा अनकेती को इस रिलेशन्शिप में स्टक है जिनते बोलता है कि मेरे मदर को भी मेरे फादर मारते थे मेरी मदर भी मार खाती थी मैं उन्हें प्रोटेक करने की कोशिश करता था पर वो मुझे रोक लेती थी आदत एक बुरी चीज है क्या तुम भी इसी तरीके से मार खाने की आदत बनाना चाहती हो इसके बाद यसी नहीं खतम हो जाता है नेक सिन में हम देखते है कि जंग की वाइफ होस्पिटल में है जंग की वाइफ जंग की मदर को लेकर सीडियो से जा रही थी मदर को लगा कि यह उसे सीडियों से गिरा देखी इसलिए जंग की वाइफ को यह उसे ढखेल दिया इसी वज़े से इसे अफ फ्रैक्चर आया है और यह हॉस्पिटल में है जंग घर पर आता है और अपने मदर से बात करता है और उसकी मदर सुनने वालों में से नहीं होती नेक सिन में हम देखते है कि तेंग अब अपने फ्रैंड को लेने के लिए एरपोर्ट पर आया हुआ है वो बहुत वेट करता है और उसका फ्रैंड आता ही नहीं तोड़ी देर में वहाँ उसके गाड़ी के पास एक डिरिक्ट्यू आ जाता है वो तेंग के फ्रैंड का नाम लेता है और कहता है कि उसने एक बड़ा सा स्कैम किया था इसी वज़े से वो उसे ढून रहा है तेंग को पूछ रहा हता है क्या वो उससे जानता है तेंग कहता है कि नहीं ऐसे किसी भी नाम के आदमी को मैं नहीं जानता पर इस डिरिक्ट्यू के पास जब यह सकूल में थे इस कलास के सब रेकार्स होते है जबरदस्ती ये डिरिक्ट्यू तेंग को खाना खाने के लिए लेकर आता है तेयंग को उसके फ्रेंड की फोटो दिखाता है और तेयंग भी आप मान लेता है कि उससे पहचानता है ये डिरेक्ट्टू कहता है कि मैंने उसके सब कॉल रेकॉर्ड स्विगरा भी निकाले थे पर उसमें तुम्हारा नंबर नहीं है वो एक डवी फोन यूज़ कर रहा होगा यानि कि पुरा शक तेयंग पर ही उसका है तेयंग ने अपने फ्रेंड के साथ बात करने के सब कॉल रेकॉर्ड मिटा दिय हो दे टेयंग भी confidently कहता है कि देख लो कोई भी रेकॉर्ड नहीं है इसके बाद डिरेक्टिव कॉल आ जाता है और वहाँ से चला जाता है बहुत ही expensive जगा टेयंग को उसने लाय होगा होता है और टेयंग को इस सब बिल बे करना पड़ता है हमें फिर से जंग दिखता है वाइफ ऑस्पिटल में इसी वज़े से आज काम को लेट हो चुका है अपने बॉस को जब वो कॉल करता है तो उसका बॉस कहता है या अब तुम्हें आने की कोई भी ज़रूत नहीं है उसे वो fire कर देता है नेकसन में हमें मिरान दिखती है उसके हस्बन की health policy वो देख रही होती है तो उसका हस्बन accident से मर जाता है तो उसे half million dollar मिलने वाले होते है इस के बारे में अब भू जीनते से बात करती है जीनते से मिलकर वो अपने हस्बन को मारने का plan बनाती है मिरान कहती है कि रात में मेरा हस्बन बहुत ही ड्रिंक करता है और दो-तीन बजे पार से बाहर आता है जब मिरान का हस्बन बाहर आएगा तब जीनते उसे गाड़ी से उड़ाने माला होता है जीनते भी इसके लिए मान जाता है और एक आत्मी को उड़ा देता है वो आगे जाता है और मिरान को कॉल करता है कि सब कुछ ठीक रहा है अब वो एक मौंटन बाद जा रहा होता है मिरान कहती है कि तुम वहाँ क्यों जा रहे हो जीनते कहता है कि वहाँ एक कॉम्प्लिकेशन हो गया था उसके बॉड़ी में वही नहीं रख सकता था आदमी को मार दिया था अब नेक सिन में हमें तेयंग दिखता है तेयंग के कजन के पास गैंगस्टर आया हुआ होता है तेयंग अपने फ्रेंड को एटने वाला था सब पैसे उसे लेने वाला था ये सब गैंगस्टर को पता चल चुका है तेहंग से भी यह सब प्लान बुलवा लेता है अब इसे भी इन पैसों में से कट चाहिए गैंग्स्टर जाने के बाद तेहंग का कजन बहुत ही वरी करने लग जाता है तेहंग कहता है वरी मत करो जो भी सब चीज़े होती है इसके पीज़े कुछ रिजन होता है तेंग फिर उसे एक स्टोरी सुनाता है वो कहता है कि तुम्हें पता है क्यों मैं सिगरेट पीता हूँ इस सिगरेट का नाम Lucky Strike होता है कहता है कि मेरे फ्रेंड के साथ एक long trip के लिए मैं जा रहा था हम रोड पर petrol भरने के लिए रूखे थे मुझे सिगरेट बाय करने थी मैं सिगरेट बाय करने के लिए गया और एक बड़ी सी ट्रक आई और मेरे काड़ी को उसने ठोक दिया अगर मुझे सिगरेट पीने की आदत नहीं होती तो मैं अभी जिन्दा नहीं होता तेंग अपनी बुरी चीज़ों का भी इसी तरी की से justification करता है इस story को आप याद रखे movie के last में आपको काम आएगी मिरान फिर से जीन्दे से मिलती है वो कहती है उनका plan अब unsuccessful हो चुका है उसे फिर से job करना पड़ेगा वो जीन्दे को कह रहे होती है कि वो चायना चला जाए वो वहाँ safe रहेगा जीन्ते ने उस आदमी को मारा तो murder करने के बाद उसे बहुत ही पुरा लग रहा है Nixon में हमें यंग दिखता है यंग का job चला गया है तो पैसो का क्या ये उसे सवाल आता है वो जल्दी से उसके job के यहाँ आ जाता है और पैसो की बैक लेकर बाहर निकलता है जब यहाँ से जा रहा होता है तो वहाँ police डिडिक्टिउस आ जाते है जो आदमी पैसे रख कर गया था उसकी जाचोग कर रहे है यंग उसे नहीं जानता यह कहे कर वहाँ से जा रहा होता है तो वहाँ उसका boss भी आ जाता है जब boss इसकी back देखता है तो पुछता है कि इसमें क्या है यंग कहता है कि मेरा सब सामान है बुक्स वगरा मैं यहाँ से लेकर जा रहा हूँ boss कहता है कि मुझे देखना है यहाँ पर police भी होते जो जा रहे होते पुलीस जब तक वहाँ से चले नहीं जाते तब तक यंग अपने boss से बात करता रहता है उसे टालता रहता है जब police यहाँ से चले जाते तो जंग अपने boss को कहता है यह देखो मैं पहले तुमारे लिए काम करता था तुम मुझे तंक करते थे पर फिर भी ये में सब सहन कर लेता था तुम अब मेरे बॉस नहीं हो तुम्हारे साथ में बहुत गलत चीज़े कर सकता हो ये उसे धमकी दे कर वहाँ से चला जाता है बॉस भी इसे डर जाता है इसके बाद नेकसिन में हमें बार में एक आद्मी तमाशा खड़ा करता हो दिखता है मिरान में वहाँ होती है या फिर इस बार एकी ओनर आती है ये यूनी ही है तेंगी गल्फेंट जो उसके सब पैसे लेकर भाग गए थी ये वही है ये आदमी यूनी इसे disrespectful होता है तो उसे slap करकर वहाँ से चली जाती है मिरान को भी अपने पास वो बिटाती है मिरान की इंजुरिस देखकर समझ आती है कि उसका husband उसे मारता होगा मिरान को कहती है अगर तुम्हें कोई भी तरीक एका problem आया तो मैं तुम्हारे लिए हूँ तुम ज़्यादा वरी मत करना अब हम देखते हैं कि जिन्दे को मिरान को call आता है आदमी को मानने के बाद जिन्दे बहुत ही disturb हो चुका है इसे आवाज से सुनाई दे रही है मिरान अब इससे मिलने के लिए जाती है यह बहुत ही disturb होकर कह रहा होता है कि अब मैं पुलिस के पास जाने वाला हूँ सब को जोने बता दूँगा वो मिरान का नाम ने लेने वाला होता पर फिर भी मिरान को एक खत्रा होता है मिरान कहती ही कि जिस आदमी को तुमने गाड़ा है उसकी जाकर हम शान्दी करकर आते है तुम्हे ज़रा अच्छा लागेगा यह फिर माउंटन में पहुचते है और वहाँ सब को जो सेरे में निविकरा करते है जिनते को अभी भी सब गलत लग रहा होता है यह फिर से मिरान से कहता है यह वो डारेकली पुलिस के पास ही जाने वाला है यह आगे चलने लग जाता है और मिरान बहुत ही डर जाती है यह गाड़ी स्टार्ट करती है और गाड़ी से जीनते को उड़ा देती है उड़ाते वक्त इसका भी एक्सिडन्ट हो चुका होता है फिर यूनिको कॉल लगाती है यूनिको उसके हस्वन का जो इंशॉरंस था इसके बारे में जो सब सिच्वेशन होई थी इन सब के बारे में पदा देती है यूनी केती है तो डरने के कोई भी जरूत नहीं है मैं सब कुछ ठीक कर दूंगी कार को वगरा वो स्क्रैप कर देती है इसके बाद उसे एक स्विमिंग पूल पर लेकर आती है यूनी के बॉड़ी पर शाक का टैटो होता है इस टैटो की स्टोरी वो उसे बताती है यूनी केती है शाक को बहुत सारे बच्चे होते है पर जब वे पेट में होते है तो एक दूसरे को खा जाते है जो सबसे स्ट्रॉंग होता है ये बहार निकलता है ये इसी प्रिंसिबल से चलती है मीरान को बता रही होती है कि उसके हस्बन को उसे मार देना चाहिए इसके लिए यूनी उसे हेल्व करने वाली है उसे एक पॉईजन देती है जिससे मीरान का पदी स्लोली स्लोली मर जाएगा ये उसे सब कुछ बताती है कि पुलिस के पास उसे किस तरह के नाटक वेगरा करने है मेरान सचुष में उसके पदी को मार डालती है और सब नाटक वेगरा करती है अब इसको इंशॉरंस के सब पैसे मिल जाते है इसके बाद यूनी के पास उसे थैंक्यू कहने के लिए आती है उसे आदे पैसे भी वो दे रहे होती है पर यूनी कहती है कि मैं पैसो के लिए मैंने इस सब नहीं किया वो मिरान को एक नई कंट्री में जाकर नई लाइफ स्टार्ट करने में हेल्प करने वाली होती है यून ही मिरान को है दिये कि अब नई लाइफ तुम स्टार्ट करो जिस आदमी को जिनते ने मारा था वो एक रेपीस था उसके साथ यह होना ही चाहिए था जबे दोने सेलिबरेट करते है तो मिरान के शैंपियन में उसने वेहोशी की दवा मिला दी होती है रात में मिरान जब उठती है तब ये टेबल पर होती है और यूनी अब इसे मार देने वाली होती है यूनी मीरान के तुकड़े तुकड़े करकर नदी में फेक देती है सब पैसे अब वो ले लिती है यूनी अमिर होती है पर फिर भी इसे ये स्कैम करना अच्छा लगता है वो अब सब को सेल करकर सब पैसे लेकर एक नगी कंट्रे में जाना जाती है तेयंग जब घर पर आता है तो वहाँ यूनी अल्रेडी आई हुई होती है तेयंग उस पर बहुत ही नाराज होता है क्यूंकि उसे कुछ भी ना बताते हुई वो चली गई थी इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो जाते है और यूनी कहती है कि मुझे एक पासपोर्ट चाहिए तेयंग एरपोर्ट पर ही काम करता है तो अप्रूब कर सकता है इसी वज़े से वो तेयंग के पास आये हुए होती है तेयंग फिर से इस पर चिट जाता है वो कहता है तुमारा काम है इसलिए तुम आई हो तुम मेरे नहीं आई यूने से समझाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो सच्विश में उससे प्यार करती है यहाँ डोर पर नौक आती है और डियंग इसे देखकर डर जाता है यह जब यूने को देखता है तब इस पर लाइन मारने लग जाता है यह सब अब डिनर कर रहे होते है यह डियंग अब डियंग को कहता है कि तुमारा फ्रेंट पकड़ा जा चुका है आज रिवर में मुझे एक बॉड़ी मिली थी तो मुझे लगा कि तुम्हारे फ्रेंड की ही होगी बर एक लड़गी की थी ये लड़गी मिरान की होती है जिस तरह से यूनी ने उसके बॉड़ी पर शार का टैटू बनवाय हुआ था उसी तरह से मिरान ने भी बनवा लिया था ये टैटू उस बॉड़ी पर था ये डिरिक्ट्टू तेयंग को कहता है तेयंग को पता जल जाता है कि मिरान को यूनी नी ही मारा है डिनर करते वक इनकी बियर खतम हो जाती है तेयंग कहता है कि जल्दी से जाकर मैं ये लेकर आता हूँ स्टोर में जाकर वो अपने कजन को कॉल करता है वो कहता है कि यूनी वो आपस आ चुकी है वो अलग कंट्रे में जा रही है तो इसके पास बहुत सारे पैसे होंगे यूनी इसे पैसे लेने के लिए उपने कजन से हेल्प मांग रहा होता है ये कजन भी हेल्प करने के लिए रेडी हो जाता है जब देयंग घर पर वापस आता है तो हमें दिखता है डिरेक्ट्ट्व को यूनी ने मार डाला है डिरेक्ट्व युन ही पर लाइन मार रहा था तो एक सेकर में उसने उसे मार डाला मुवी में आगे हमें पता चलता है कि जो डिरेक्ट्व था ये डिरेक्ट्व था ही नहीं एक गुंडा था जो ढूंग कर रहा था कि वो डिरेक्ट्व है ये भी पेशों की पीछे ही था यूनी देयंग को उसे help करने के लिए कहती है body का सब कुछ ठिकाना वेगरा वो लगाते है जब यूनी साफ सबाई करती है तब देयंग एक पैन लेता है और यूनी की सर पर मार कर उसे बेहोश कर देता है नीचे पार्किंग में जाता है और इसके गाड़ी में सब पैसे उसे मिल जाते है जब यूनी उठती है तब देयंग ने जिस गैंस्टर से पैसे लिये थे वो गैंस्टर यहाँ आ चुका है देयंग वहाँ से भाग गया है और यूनी को उसने फ्रेम कर दिया है यूनी तेयंग को कौल लगाती है पर तेयंग कहता है यह तुम्हारे साथ मैंने इतना सब वक्त गुजारा पर फिर भी तुमने मुझे धोका दिया था इसका तुम इसे पेबैक समझ लो यह पैसे लेकर फिर तेयंग लॉकरूम में आ जाता है यही वो पैसे है जो जंग को मिले है तेयंग यह पैसे हा रख कर थोड़ी टाइम में वहाँ से जाने माला होता है तब इसके सिग्रेट खत्म हो जाते है सिग्रेट लेने के लिए जब वह भाहर आता है तो गैंग्स्टर उसे spot कर लेता है ये गैंग्स्टर तेयंग की पीचे पीचे भागता है तेयंग रोड़ पर आ जाता है और एक गाड़े की नीचे आकर वो मर जाता है जैसा मूवी में हमने देखा है कि तेयंग बिलीव करता था कि सिगरेट की वज़े से उसे लाइफ मिली है पर उसी सिगरेट नहीं इसकी लाइफ ले ली ये मूवी सुपास्टिशन्स पर एक अच्छा सा कॉमेंट करती है नेक सिन में हमें जैंग दिखाए गया है और अपने वाइब से वो बात कर रहा है अपने वाइब को कहता है कि अब तुम्हें काम करने कोई भी जरूरत नहीं है इसके वाइब उस वर बिलीव नहीं करती और काम पर चली जाती है जंग को फिर उसके बॉस का कॉल आता है उसका बॉस उसे कहता है नो ने figure out कर लिया है कि ये पैसे जंग के पास ही है जब ये जंग को back के बारे में पूछते है तो जंग कहता है कि वो back मेरी wife ने मुझी दी थी जंग वहाँ uncomfortable हो जाता है और वहाँ से निकल जाता है गर आने के बाद सब पैसे वो check करने लग जाता है तो भी गैंस्टर और यूनी वहाँ पोच जाते है यूनी और गैंस्टर ऐसा ढोंग कर रहे होते है कि ये police directives है सब पैसे वो ले लेते है अवाजे आ रही होती है तब जंग की मदर वहाती है जंग उन्हें introduce कराता है पर मदर कहती है ये directives थोड़ी ना है इनके हाथ पर tattoos लग रहे है इस तरह के tattoos allowed नहीं है यूनी मदर को मारने लग जाती है और बेहोश कर देती है ये गैंस्टर भी जंग को बेहोश कर देता है गैंस्टर का जब ध्यान नहीं होता तो यूनी गैंस्टर को ही मार देती है इसके बाद पेसे लेकर वहाँसे भाग जाती है पुरे घर को उसने आग लगा दी होती है गैंस्टर का right hand जब ये सब देखता है तो इसे बहुत कुस्सा आता है यूनी एरपोर्ट पर आती है और ये सब पेसे वो लॉकर में रख देती है ये गैंग्स्टर का राइट हैंड यूनी को स्पोर्ट कर लेता है ये जाता है और बेरह में से इसका मर्डर कर देता है यूनी समझती थी ये वो एक सार्क है सबको मार कर बच कर वो हासे निकल सकती पर अब उसका ही शिकार हो चुका है फिर से हम अपने आपको क्या समझते और क्या होता है इस पर और एक कॉमेंट ही मुवी करती है इसके बाद हम देखते हैं घर जब जल रहा था तो जंग फिर से होश में आ गया था अपनी मदर को लेकर वो बाहर आ जाता है उसका घर भी जल गया है और पैसे भी चले गया है वो रोने लग जाता है उसकी मदर फिर उसे कहती है कि रो मत तुम अभी भी जिन्दा हो यही इंपोर्टन्ट है अगर मुवी में देखे तो बहुत सारे कैरेक्टर्स मर चुके है यह उसे समझाती है कि तुमारे फादर जब वार से वापस आये थे तब हमारे पास कुछ भी नहीं था और तुमारे फादर मेहनत ही थे उन्हेंने शॉप खड़ी की और इसके वाद अच्छे से बिजनेश चलाया जब तक तुमारे पास हाद पेर है और तुम महनत कर सकते हो तब तक कोई भी तुम्हें प्रॉलम ने आएगी जिन्दगी में लालच एक बुरी चीज है जिन्दगी में लालच एक बुरी चीज है और यह हमेशा डुबा करी जाती है मुवी में सब लोगों ने लालज किया है और उन्हें मरना बढ़ा है सब ने लाइफ में शॉटकर लेने का ट्राइक किया और सब लोग फस गये मुवी में सबसे हेलपलेस कारेक्टर मीरान का ही था उसका पती उसे मारता था पर revenge लेने की लिए उसने अपने पती को भी मार डाला जिनते पुलिस को कुछ भी बताये ना इसलिए उसने जिनते को भी मार डाला वो मिरान का नाम नहीं लेने वाला था पर फिर भी वो क्रोल बन चुकी थी जिस तरीके से उसका हजबन क्रूल था वही वो बन चुकी थी इसे वज़े से उसे भी प्राइस पे करनी पड़ी अब मुवी के लास्ट में हम देखते है कि जंग की वाइव एरपोर्ट पर काम कर रही है वापर जो वो साफ सपाई कर रही होती है तो लौकर खुल जाता है अंजर जब वो देखती है तो यूनी ने जो सब पेसे छुपाए थे यह सब उसे मिल जाते है यह लेकर तुरंत वहाँ से जा रही है यह हमें दिखता है यही इस मुवी की थोड़ी से अटपटी थोड़ी से हैपी एंडिंग हो जाती है आज मेरी तरब से आप सब को हैपी इंडिपेड़नस डे आप सब अच्छे से इंडिपेड़नस डे सेलिबरेट किजेगा आज की वीडियो हम यही कतम करते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तुम लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की मुवीज लेकर आते रहे तो तुम लिए इस चालों को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकन दबाना भी मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और यह नहीं मुवी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और हम अपने आपका ख्याल रखे